Zaika India ka YouTube channel पर आपका स्वागत है। आज हम बनाएंगे तिल और गुड़ के लड्डू और chikki. इसकी रेसिपी बहुत ही आसान है। बस कुछ टिप्स को फॉलो करते हुए जब आप इसे अपने घर पर ट्राई करेंगे तो बिल्कुल परफेक्ट लड्डू और chikki बनकर तैयार होंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। लड्डू बनाने के लिए हम जिन तिल का इस्तेमाल करेंगे सबसे पहले उसे रोस्ट कर लेंगे। तो हमने यहाँ पर एक पैन में एक कप तिल ऐड कर दिए। अब हम गैस की फ्लेम को बिल्कुल मीडियम रखेंगे और मीडियम फ्लेम पर लगातार चलाते हुए इन तिल को रोस्ट करेंगे। तो अभी इन तिल को मीडियम फ्लेम पर रोस्ट करते हुए सिर्फ तीन से चार मिनट हुई है और इस स्टेज पर हम गैस की फ्लेम को लो कर देंगे और लगातार चलाते हुए हम लो फ्लेम पर इन तिल को तब तक रोस्ट करेंगे जब तक इसका कलर थोड़ा चेंज ना हो जाए और तिल थोड़े फूलने ना लगे। तो शुरुआत में मीडियम फ्लेम पर और फिर बाद में पाँच मिनट तक लो फ्लेम पर हमने तिल को अच्छे से रोस्ट कर लिया है और आप देख सकते हैं कि इसका कलर थोड़ा चेंज हो गया है। तो अब हम गैस की फ्लेम को ऑफ़ कर देंगे और इस पैन में से इन तिल को निकाल लेंगे। अब हम गुड़ की चाशनी बनाएंगे, इसलिए हमने पैन में एक टेबलस्पून देसी घी ऐड कर दिया है। घी के मेल्ट होने के बाद हम इसमें गुड़ ऐड कर देंगे। तो यहाँ पर हमने जितनी तिल की क्वांटिटी रखी है उतनी ही क्वांटिटी में हम इसमें गुड़ ऐड करेंगे, यानी कि एक कप तिल के लिए हमने यहाँ पर एक कप गुड़ ऐड कर दिया। इसी के साथ हम इसमें दो टेबलस्पून पानी ऐड कर देंगे। तो चाशनी बनाने के लिए हम जब भी गुड़ लेते हैं तो गुड़ को हम या तो ग्रेट करके ऐड करेंगे या तो छोटे टुकड़ों में काट कर ऐड करेंगे। इससे क्या होगा कि गुड़ जो है वो जल्दी से मेल्ट होने लगेगा। तो 30 से 35 सेकंड के बाद आप देखेंगे कि गुड़ अच्छे से मेल्ट हो गया है। तो गुड़ के मेल्ट होने के बाद हम इस चाशनी को लो फ्लेम पर दो से तीन मिनट के लिए और पकाएंगे। तो गुड़ के मेल्ट होने के बाद हमने इस चाशनी को लो फ्लेम पर सिर्फ तीन मिनट के लिए और पका लिया है। तो यहाँ पर हम एक बात का ध्यान रखेंगे कि अगर हमने चाशनी को थोड़ा कम पकाया तो लड्डू बहुत ही सॉफ्ट बनेंगे, या फिर अगर इसको ज़्यादा पका लेंगे तो लड्डू बहुत हार्ड हो जाएंगे। और अब हमने जो चाशनी बनाई है उसमें हम ऐड कर देंगे रोस्ट किए हुए तिल और इसे अच्छे से मिला लेंगे। तिल को गुड़ के साथ अच्छे से मिक्स करने के बाद हम गैस की फ्लेम को ऑफ़ कर देंगे। तो हमने इसे अच्छे से मिक्स कर लिया और इसी के साथ हमने गैस की फ्लेम को भी ऑफ़ कर दिया है। और अब हम एक बात का ध्यान रखेंगे कि हमें इस मिक्सचर को बिल्कुल भी ठंडा नहीं करना। अगर हम इसकी chikki बना रहे हैं तो जिस भी थाली में हम chikki बनाएंगे उसे हम पहले से ही घी या फिर तेल से ग्रीस करके रखेंगे, ताकि हम इस मिक्सचर को पहले से ग्रीस की हुई थाली में आसानी से ट्रांसफ़र कर सकें।
तो तुरंत हमने इस थाली में मिक्सचर को ट्रांसफ़र कर दिया है और chikki बनाने के लिए जितना हो सके उतनी पतली लेयर हम इसकी सेट करेंगे। तो लेयर सेट करने के लिए आप इस तरह से पोटैटो मेसर का इस्तेमाल भी कर सकते हैं, लेकिन पोटैटो मेसर को भी आप पहले से ग्रीस करके रखिएगा। और इसे अच्छे से सेट कर देने के बाद हम इसे chikki के शेप में कट कर लेंगे। तो हमने इसे chikki के शेप में कट कर लिया है और अब हम इसे रूम टेम्परेचर पर अच्छे से ठंडा कर लेंगे। जब ये अच्छे से ठंडी हो जाएगी तो इसमें से आसानी से हम chikki निकाल सकते हैं। सेम मेज़रमेंट का इस्तेमाल करके हमने यहाँ पर थोड़ा सा मिक्सचर laddu के लिए बनाया है। तो laddu बनाते वक्त भी हम इसी बात का ध्यान रखेंगे कि हम मिक्सचर को बिल्कुल भी ठंडा नहीं होने देंगे, क्योंकि मिक्सचर गर्म है तो हाथों पर हम थोड़ा सा पानी लगा लेंगे। तो हाथों पर पानी लगा लेने से laddu बनाने में आसानी हो जाएगी और इसका टेम्परेचर भी थोड़ा सा डाउन हो जाएगा। तो इसी तरह हम इसमें से थोड़ा-थोड़ा पोर्शन लेकर इसके सारे laddu बनाकर तैयार कर लेंगे। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक, शेयर और कमेंट करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर दबाएं। फिर मिलेंगे Zaika India ka यूट्यूब चैनल पर एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए गुड बाय।